If you look into your own mind,
अगर आप अपने मन को देखें, अगर आप अपने व्यक्तित्व को देखें, जिसे आप मैं मानते हैं, आमतौर पर जिसे आप व्यक्तित्व कहते हैं, वो मूल रूप से कब्ज के विभिन्न स्तर हैं। मुझे ये पसंद नहीं है, मुझे इससे नफरत है, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता, मुझे बस यही पसंद है, मैं उसे पसंद नहीं कर सकता। अलग अलग स्तरों का कब्ज। ये कब्ज क्यों होता है? शारीरिक अर्थों में कब्ज का अर्थ है एक मार्ग सिकुड़ गया है। यहाँ ये एक इंसान के मन और चेतना का सिकुड़ जाना है, यानी वे अटक गए हैं। जीवन का मुक्त प्रवाह नहीं है, प्रवाह में रुकावट है, क्योंकि जीवन का अनुभव करने की आपकी क्षमता सिर्फ आपके शरीर और मन के साधनों से है। शरीर या मन के किसी तरह से सिकुड़ने का मतलब है
means your ability to experience life also gets constipated.
कि जीवन का अनुभव करने की आपकी क्षमता को भी कब्ज हो जाता है। ये कई तरीकों से होता है। आप हैरान होंगे, आप में से कई लोग सोचते हैं कि आप उन चीजों से बाहर निकल चुके हैं, लेकिन जब आप 10 साल के थे तब आपके मामा, मेरा मतलब आपके अंकल, आपके मामा ने कुछ कहा, उन्होंने आपको बेवकूफ कहा। अब आप 50 के हैं, लेकिन फिर भी 40 साल पहले उन्होंने आपको बेवकूफ कहा था। यह अब भी आपको परेशान करता है। जब भी आप उनका चेहरा देखते हैं, उन्होंने मुझे बेवकूफ कहा था। ये इसी तरह चलता रहता है। आपका व्यक्तित्व या आपकी शख्सियत जितनी ज्यादा ठोस या सख्त है, आप उतने ही अधिक खरोंचे और घाव अपने ऊपर लिए फिरते हैं। और ये शारीरिक घाव नहीं है जो ठीक हो जाएं, क्योंकि ये घाव आपने खुद अपने आप को दिए हैं। इन्हें जीवन के अनुभव का तमगा माना जा रहा है, इसीलिए वे नहीं जाते।
इस वजह से मुझे ये आदमी पसंद है, मुझे ये आदमी पसंद नहीं है, मुझे इस व्यक्ति से प्यार है, मुझे उस व्यक्ति से नफरत है, मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता, ये सब हुआ है। अगले 24 घंटे आपको ये करना चाहिए। मैं सभी मामा, दोस्त, दुश्मन, बकवास, आपको उनसे ये नहीं कहना है कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, ये जरूरी नहीं है। अपने भीतर आपको हर चीज के प्रति एक संपूर्ण स्वीकृति के भाव में आ जाना चाहिए। तो किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ किया, किसी ने आपके पैर पर पैर रखा, किसी ने आपके सिर पर पैर रखा। 24 घंटे एक छोटा सा नुस्खा, बस 24 घंटों के लिए हर चीज के प्रति एक संपूर्ण स्वीकृति में आ जाएँ। आपकी मानसिक चीजें, आपकी भावनात्मक चीजें, आपकी शारीरिक चीजें, हर कमबख्त चीज और सामाजिक चीजें, बस उन्हें वैसे का वैसा स्वीकार करना। आपको किसी के साथ कुछ नहीं करना है, बस अपने भीतर। अगर आप बस इतना करते हैं तो जीवन और भी बड़े पैमाने पर घटित होगा।